दुनिया में बहुत सारी अलग-अलग तरह की इमारते हैं, लेकिन कुछ ही इमारतें अपने डिजाइन, आर्किटेक्चर या फिर अपनी कहानी के कारण प्रसिद हैं साथियों आपकों दुनिया की पांच अजीव बिल्डिंग के विसे में बतानी वाले हैं इनमें पहला है क्रोगड हाउस, ये अजीव बिल्डिंग पॉलेंड में है, इसका नाम क्रेजबो डॉमेक है, जिसका पॉलिस भासा में अर्थ होता है टेड़ा मीड़ा घर इसकी आर्किटेक्चर को फेरी टेल के द्वारा प्रिभावित किया गया है, जिसके काराड़ी ये बहुत ही अजीव देखने वाला घर है ये बिल्डिंग 2004 में बनाई गई थी, दूसरी नमबर पर आता है बास्केट बिल्डिंग जो कि अमेरिका के ओयो सहर में इस्तित है ये लॉंग बर्गर कमपनी का हेड़ कौर्टर है, ये बहुत ही यूनिक बिल्डिंग है, इसका डिजाइन एक बास्केट या टोकरी के रूप में है इसको 1997 में बनाया गया था, इसमें साथ फ्लोर है, ये बिल्डिंग अमेरिकन कूपरेटिव और उनके पिता जे डवनू लॉंग बर्गर की याद में बनाई गई थी तीसरी है डांसिंग हाउस जो की प्राग चैगर राज्य में इस्तित है, इसे टैंसी सी डम कहते है इसका डिजाइन एक मौडन आर्ट के साथ पुराने इस्टाइल के आर्किटेक्चर का मिस्रण है, ये बिल्डिंग 1996 में बनाई गई है, इसकी यूनिक सेप और मुवेंट को देखकर इसे डांसिंग हाउस कहा जाता है इसके बाद है है हैविटेट 67, ये मौन्ट्रियन कनाडा में इस्तित एक रेजिडेंटल कॉंपलेक्स है, इसका डिजाइन एक फ्यूचरिस्टिक स्टेकिंग ब्लॉक्स जैसा है, ये बिल्डिंग 1967 में एक्सपो 67 वर्ल्स फेयर के लिए बनाई गई थी, इसका यूनिक ड इसे अजीव और प्रेसिद बनाती है, अंतिम पांचवा है स्टॉन हाउस, पुर्तगाल में एक अजीव घर है जो की दा स्टॉन हाउस के नाम से जाना जाता है, ये घर नेचरल रॉक्स और स्टॉन से बना है, इसकी सक्र एक कैव की तरह है, ये बिल्डिंग फेयर सहर के पास है, और 1974 में बनाई गई थी, इसकी यूनिक डिजाइन और नेचरल सर्राउंडिंग इसे प्रेसिद बनाती है, तो साथियों ये थी दुनिया की कुछ प्रेसिद और अजीव बिल्डिंग जो की दुनिया में मौजूद है, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तेसी लाइक भी सेयर करें, धन्यवाद